नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि फिशर का ऑपरेशन हो, फिस्टुला का हो या फिर पाइल्स का हो, ऑपरेशन अगर आप जब करवाते हैं तो इसमें टोटल कॉस्ट आपका कितना आता है उसके बारे में बात करेंगे, और कॉस्ट जो है आपका कौन-कौन से फैक्टर के ऊपर डिपेंड करता है उसके बारे में बात करने वाला है। बने रहिए वीडियो के साथ। दोस्तों देखिए, ऐसी बात है कि एकदम एग्जैक्ट जो कॉस्ट जो है वो तो कोई नहीं बता सकता, वो तो आपको केवल सिर्फ डॉक्टर ही बता सकता है, क्योंकि आपकी कॉस्ट जो है वो उससे फैक्टर के ऊपर डिपेंड करती हैं। आप कहाँ इलाज करा रहे हैं, कौन से डॉक्टर के पास इलाज करा रहे हैं, क्या किस तरह का इलाज करा रहे हैं, इमरजेंसी में करवा रहे हैं, नहीं करवा रहे हैं, नॉर्मल है या नहीं है, आपकी स्टेज कौन सी है, तो बहुत से फैक्टर के ऊपर डिपेंड करता है। तो वही जो मैं आपको बताने वाला हूँ कि कौन-कौन से फैक्टर जो हैं आपके डिपेंड होते हैं और एक एस्टिमेट जो है आपका कॉस्ट कितना आ सकता है अगर आप किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में करवाते हैं या फिर जो किसी प्राइवेट में करवाते हैं या फिर जो किसी चैरिटेबल जो हॉस्पिटल होते हैं जो ट्रस्ट के द्वारा चलाए जाते हैं और कुछ गवर्नमेंट भी उनको फंड देती हैं, तो उसमें अगर आप इलाज करवाते हैं तो आपका कितना जो है कॉस्ट लगने वाला है। चलिए दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं जो सबसे पहला फैक्टर आता है कि आपका पाइल्स है या फिशर है या फिस्टुला है, कौन से स्टेज का है, इसके ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है। अगर आप बहुत एडवांस स्टेज में चले गए हैं, मतलब आपकी जो है एकदम आप ये मान लीजिए इमरजेंसी वाली सिचुएशन हो गई है आपकी, तो उसमें क्या है कि इमरजेंसी के अंदर जो आपके इक्विपमेंट जो लगते हैं या जो भी सर्जरी वगैरह होती है उसका कॉस्ट अलग रहता है। और जो एक प्लान तरीके से होती है, मतलब आपने डॉक्टर को बता दिया, डॉक्टर ने आपकी जो है स्टेज भी चेक कर ली, उसके बाद डॉक्टर जो है एक प्लान तैयार करता है और आपको एक डेट देता है, उसके बाद जो है आपकी सर्जरी स्टार्ट होती है, तो उसमें क्या है कॉस्ट कम आता है। तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखिए कि आपकी जो भी बीमारी है उसका स्टेज जो है बहुत ज़्यादा मायने करता है। अगर इमरजेंसी वाली सिचुएशन होती है तो कॉस्ट ज़्यादा लगेगा। अगर आपकी बीमारी अभी अर्ली स्टेज में है, स्टार्टिंग में है, तो इसमें कॉस्ट भी कम आएगा और आपको जो है आराम भी जल्दी मिलेगा। अगली बात करूँगा दोस्तों कि आप जो सर्जरी करवाने जा रहे हैं तो सर्जरी किस टाइप की सर्जरी करवा रहे हैं और सर्जरी के अंदर मशीनें कौन-कौन सी यूज़ हो रही हैं, मतलब वो ट्रेडिशनल जो है सर्जरी है या फिर जो है अभी लेटेस्ट जो सर्जरी आई है वो वाली सर्जरी है। तो इसमें होता है दोस्तों कि आप जो ट्रेडिशनल सर्जरी जो होती है, जैसे स्टेपल कर दिया आपके पाइल्स को, अब पाइल्स के वहाँ पे जो है धागा बांध देते हैं जिससे खून नहीं आ पाता है, वो प्रकार की सर्जरी है। या फिर जो इंजेक्शन जो मैंने आपको बताया था कि इंजेक्शन लगा के वहाँ पे जो सुन कर दिया जाता है, वहाँ पे ब्लड नहीं आने दिया जाता, ऑक्सीजन नहीं मिलती, तो इसलिए जो बॉडी के अंदर डिजोल्व हो जाता है। तो ये जो सर्जरियाँ हैं ये ट्रेडिशनल सर्जरियाँ हैं और इनका जो है मतलब आप ये मान लीजिए इनको करने के कॉस्ट जो है बहुत कम आती है। जबकि दोस्तों जो आजकल की मॉडर्न जो जो भी आपकी सर्जरी वगैरह होती है, लेटेस्ट सर्जरियाँ जो हैं उसमें कॉस्ट ज़्यादा आता है। जैसे आप दोस्तों मान लीजिए पाइल्स में जो लेजर सर्जरी होती है, देखिए दोस्तों उसमें ऐसा है कि सबसे पहले तो लेज़र की मशीन है वो बहुत ज़्यादा महंगी आती है, लाखों रुपए की जो है मशीन आती है। उसके बाद उसको एक ऑपरेटर रखना होता है उस मशीन को चलाने के लिए, क्योंकि एक डॉक्टर जो है सभी काम तो नहीं कर सकता। डॉक्टर जो है अपनी सर्जरी करेगा तो उस मशीन को ऑपरेट करने के लिए भी एक आदमी रखना पड़ता है, उसकी मेंटेनेंस के लिए भी रखना पड़ता है। मशीन के अंदर जो इक्विपमेंट यूज होते हैं वो भी जो है उसके कॉस्ट के अंदर ही जुड़ के आते हैं। तो अभी जो लेटेस्ट वाली जो भी आपकी सर्जरी वगैरह होगी वो महंगी ही होगी, क्योंकि उसमें जो है कॉस्ट उसका जो है बहुत ज़्यादा है, उसको मेंटेनेंस का, उसको चलाने का और उसको ख़रीदने का मेंटेनेंस बहुत ज़्यादा है। अगला है दोस्तों, इसमें एक और फैक्टर डिपेंड करता है कि आप एक तो जो है कौन से हॉस्पिटल में इलाज करवा रहे हैं और कौन सी दवाइयाँ आप खा रहे हैं। देखिए हॉस्पिटल की सबसे बड़ी बात करता हूँ। हॉस्पिटल जो है नॉर्मली अगर मैं बताऊँ तो तीन तरह के होते हैं, गवर्नमेंट हॉस्पिटल, प्राइवेट हॉस्पिटल और एक चैरिटेबल हॉस्पिटल। देखिए गवर्नमेंट हॉस्पिटल जो होते हैं उसमें जो है लगभग जो है सभी फ्री ही रहता है, सब गवर्नमेंट ही जो है उनको जो है सैलरी वगैरह देती हैं और पब्लिक के लिए वो जो है सब फ्री होता है। देखिए दोस्तों प्राइवेट हॉस्पिटल जो होते हैं उनमें भी जो है अलग अलग टाइप के होते हैं। जो बहुत ज़्यादा महंगे हॉस्पिटल हैं उनमें जो है अलग कॉस्ट आती हैं, जो मीडियम वाले हैं उनमें अलग कॉस्ट आती हैं और जो गांव कस्बों में हैं उनमें अलग आती हैं। बात करूँ दोस्तों दवाइयों की, तो दवाइयाँ भी दो प्रकार की होती हैं, जेनरिक होती हैं और ब्रांडेड होती हैं। तो देखिए दोस्तों ब्रांडेड का मतलब यही है कि कंपनी ने जो है वो दवाई अपने आर एन डी सेंटर में बनाई है, उसके बाद जो उसका पेटेंट करवा लेती हैं और वो जो है अपने नाम से जो उसका दवाई को जो है बेचती हैं, और जब वो लाइसेंस एक्सपायर हो जाता है तो वो दवाई जेनेरिक बन जाती है। नॉर्मली जेनेरिक और ब्रांडेड में ये डिफरेंस होता है। तो अभी हॉस्पिटल के ऊपर भी डिपेंड करता है कि अगर बहुत अच्छा हॉस्पिटल है तो वो ब्रांडेड दवाइयाँ ही लिखते हैं, और अगर जो है आप किसी गांव कस्बे में हैं वहाँ से जो है आप इलाज करवा रहे हैं तो वो सामान्यतः जो है जेनेरिक मेडिसिन लिख देते हैं। इसमें कुछ फ़र्क नहीं होता दोस्तों, उसमें जो मॉलिक्यूल जो होता है वो दोनों में सेम ही होता है। बस कंपनी जो है अभी नई नई दवाई आती हैं तो उसका पैटर्न करवाती हैं और जो है उसको ब्रांडेड से जो है बेचती हैं। कुछ सालों बाद जब उसका एक्सपायर हो जाता है तो वो जो है जेनेरिक बन जाती है। इसलिए दवाइयों के ऊपर भी डिपेंड करता है कि आप कौन सी दवाइयाँ जो है आपको डॉक्टर लिख के दे रहे हैं, आप कौन सी दवाइयाँ जो है खाएंगे। अगली बात करते हैं दोस्तों कि डॉक्टर के ऊपर भी बहुत डिपेंड करता है कि डॉक्टर जो है किस टाइप का डॉक्टर है, कितना ट्रेंड है, उनके पास जो है कितना एक्सपीरियंस है काम का, उन्होंने कितने साल तक प्रैक्टिस की है, उसके ऊपर भी जो बहुत डिपेंड करता है। तो अब आपको बता दूं दोस्तों कि इतने जो फैक्टर मैंने बताए हैं ये सब जो हैं आपकी सर्जरी के अंदर जो है इन्वॉल्व होते हैं और जो है आपके सर्जरी में जो है आपकी कॉस्ट होती है उसको जो है बढ़ा भी सकते हैं, घटा भी सकते हैं। लेकिन अगर मैं आपको एक एस्टिमेट रफ आइडिया आपको बताऊं, देखिए दोस्तों अगर आप किसी गांव कस्बे में हैं छोटी सिटी में आप करवा रहे हैं तो उसमें जो है आप किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में भी जाके करवाते हैं तो आप मान लीजिए पैंतालीस से पचास हज़ार के बीच में जो है आपकी कॉस्ट आ सकती है लेज़र सर्जरी की। लेकिन अगर आप जो है थोड़ा हाई में चलते हैं, आप थोड़ा अच्छे किसी हॉस्पिटल में जाते हैं तो वहाँ पे जो है आपकी कॉस्ट लाख रुपए भी आ सकती हैं, डेढ़ लाख भी आ सकती हैं, दो लाख भी आ सकती हैं। वो सब जो है उसके ऊपर डिपेंड करता है कि हॉस्पिटल क्या क्या इक्विपमेंट यूज़ कर रहे हैं, डॉक्टर कितना ट्रेंड हैं, हॉस्पिटल आपको क्या सर, क्या सर्विसेज दे रहा है, उसके ऊपर जो आपकी कॉस्ट डिपेंड करती हैं। तो अब आपके मन में अगर सवाल आए कि आपको कितना जो है स्पेंड करना पड़ सकता है पाइल्स की जो लेज़र सर्जरी या फिशर की लेज़र सर्जरी या फिस्टुला इन एनो की जो लेज़र सर्जरी होती है, तो उसमें आपको आप पचास हज़ार रुपये तो आपको जो है मान के ही चलिए कितना तो खर्चा होने वाले ही हैं। बाकी आपके ऊपर डिपेंड करता है आप जो है कितना कॉस्ट कटिंग कर सकते हैं। तो आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आएगा। पसंद आया लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलता हूँ अगले नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।